तो भाई हीरो जो है वो karizma को फाइनली लेकर आ चुका है इंडियन मार्केट में और बहुत लंबे इंतज़ार के बाद में ये karizma भारतीय बाज़ार में लॉन्च की गई है और मुकाबला होने वाला है पल्सर आर एस दो सौ और यामा की आर वन फाइव जैसी मोटरसाइकिल के साथ में। लेकिन उनसे कॉम्पीट करने के लिए इसमें क्या कुछ आपको मिल रहा है तो ये सभी जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ आज के वॉक अराउंड वीडियो में। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रंट से बात करते हैं। कमाल की चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो इसका ये विंडशील्ड है ये आपको काफ़ी बढ़िया मिल रहा है। एक तो इसकी लेंथ अच्छी है, दूसरा आप इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हो कहाँ से। तो यहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा जिस पे लिखा हुआ है वाइज़र। इस बटन को ऐसे आपको नीचे दबा के रखना है और इस विंडशील्ड को आप ऐसे ऊपर नीचे स्लाइड करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। प्रीमियम फीचर है, ज़्यादातर आपने सुपर बाइक्स में देखा होगा और इस सेगमेंट में कोई और ऑफर नहीं करता है, तो ये एक प्लस पॉइंट है इस बाइक के लिए। उसके बाद में मिरर्स आपको काफ़ी वाइड मिलते हैं और यहाँ पर दिए गए हैं टर्न इंडिकेटर्स एलईडी हैं, लाइट भी आपको पूरी एलईडी मिल रही है। यहाँ पर ये आपको डीआरएल मिल जाएगा, बीच में लो बीम के लिए प्रोजेक्टर है, नीचे आपको यहाँ पर साइड में रिफ्लेक्टर मिलेगा। तो लाइटिंग सेटअप वगैरह काफ़ी अच्छा है और इंटेलिजेंट इल्यूमिनेशन सिस्टम के साथ में आ रहा है, जो कि कंपनी ने बताया है। यानी कि दिन वगैरह में अगर आपकी हेडलाइट ऑन है तो वहाँ पर विजिबिलिटी थोड़ी सी लो रहेगी, इल्यूमिनेशन कम रहेगा और रात के समय में इल्यूमिनेशन और रात के समय में इल्यूमिनेशन जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, ऐसा कंपनी ने बताया है। तो काफ़ी इंटेलिजेंट सी हेडलाइट आपको इसमें मिलेगी। बाकी सस्पेंशन यार यहाँ पर टेलीस्कोपिक ही रखे गए हैं, यूएसडी कंपनी को ऑफर करना चाहिए था। एक्सट्रीम में कंपनी 160 आर में यूएसडी दे रही है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ टेलीस्कोपिक दिया गया है। आर वन फाइव में भी यूएसडी आता है, तो ये इसके लिए माइनस पॉइंट होने वाला है। बाकी फ्रंट में आपको जो अलॉय मिल रहा है वो 17 इंच का है, 100 बाय 80 सेक्शन का आपको टायर दिया गया है और इनका डिज़ाइन जो है वो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। इसके बाद जो डिस्क साइज़ है वो भी काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर बाइब्रेकेट डिस्क आपको मिल जाते हैं एबीएस के साथ में। डुअल चैनल एबीएस सिस्टम आपको मिला है, यानी कि फ्रंट व्हील और रियर व्हील जो आपको रियर में डिस्क दिया गया है, यहाँ भी आपको एबीएस मिल जाता है। ये 230 एम एम का डिस्क यहाँ पर दिया गया है। रियर टायर अगर आप देखोगे तो ये 17 इंच का अलॉय के साथ में 140 बाय 70 सेक्शन का टायर है। तो टायर यार काफ़ी चौड़ा और काफ़ी हैवी है, मोटा है। रेडियल टायर नहीं है तो मोटाई और चौड़ाई आपको टायर में अच्छी दिखती है। और ये वाला पार्ट अगर आप देखोगे तो काफ़ी खाली है। टायर अगर आप लगा सकते हो उसके लिए यहाँ पर जगह दी है कंपनी ने, तो वो अगर आप लगाओगे तो ये चीज़ जो है वो गैप जो है वो भर जाएगा। लेकिन हाँ, काफ़ी अच्छी यहाँ से बाइक नज़र आती है। इसके बाद में अगर आप साइड से देखोगे तो साइड से बाइक कुछ ऐसी नज़र आएगी। तीन कलर ऑप्शंस हैं, रेड, ब्लैक और येलो। येलो और रेड जो है वो ग्लोसी रखे गए हैं, ब्लैक जो है वो मैट रखा गया है। काफ़ी अच्छे कलर्स नज़र आते हैं तीनों ही। फेयरिंग वगैरह कैसी लग रही है आप बताना। XMR का बड़ा सा स्टिकर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। 11 लीटर का टैंक है और यहाँ पर मेटल और फाइबर दोनों चीज़ें हैं। मतलब ये जो ब्लैक कलर है ये आपका पूरा मेटल है और उसके ऊपर से फाइबर का कवर लगाया हुआ है। तो क्वालिटी वाइज यहाँ पर इस तरह की चीज़ें जो रखी गई हैं वो आपको काफ़ी पसंद आ सकती हैं। इसके बाद इंजन की बात करें तो 210 सीसी का single cylinder liquid cool four stroke four valve D H engine है।
25.5 पीएस की पावर है, 20.4 न्यूटन मीटर का टॉर्क है, छः गियर में ये बाइक आ रही है। तो पावर, टॉर्क, परफॉर्मेंस सब कुछ आपको इसमें काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाली है। सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावर, सबसे ज़्यादा टॉर्क है और टॉप स्पीड वगैरह कितनी होने वाली है वो भी आगे हम देखेंगे। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस आपको 160 mm की मिल जाती है, तो ये गुड इनफ है एक फुली फेयर्ड स्पोर्ट्स बाइक से अगर आप देखते हो। और रियर में आपको यहाँ पर मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाता है, रेड कलर का रखा गया है तो ये काफ़ी आई कैची भी है। इसके बाद में शॉर्ट एग्जॉस्ट मफलर है, सिल्वर फिनिश में आपको ये प्लेट देखने को मिलेगी। यहाँ पर क्रोम वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया है और यहाँ पर पिलियन के लिए फुटरेस्ट वगैरह मिल जाता है। सीट की बात करें तो स्प्लिट सीट है और स्टेप सीट है। पीछे वाला जो भी बंदा आपके साथ बैठेगा वो थोड़ा सा ऊपर रहेगा, लेकिन हाँ सीट हाइट अगर देखो 810 mm की है, तो जिन लोगों की हाइट एवरेज है वो भी इसको आराम से चला सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक प्लस पॉइंट ये है कि पिलियन जो है वो थोड़ा सा कंफर्टेबल रहेगा अगर आप इसको आर वन फाइव से कंपेयर करते हो, क्योंकि सीट हाइट बहुत ज़्यादा ऊंची नहीं है। दूसरा यहाँ पर पिलियन के लिए ग्रैब हैंडल दिए हैं तो वो आराम से पकड़ के बैठ सकता है। और ये प्रॉब्लम आर वन फाइव और पल्सर आर एस दोनों में ही आती है पिलियन को, लेकिन इसमें नहीं आने वाली है। इसके अलावा टेल सेक्शन से अगर आप देखोगे तो कुछ इस तरह की बाइक जो है वो नज़र आती है। टेल लैंप आपको यहाँ पर एलईडी मिल जाता है, टेल लैंप आपको यहाँ पर एलईडी मिल जाता है और मडगार्ड आपको कुछ इस तरह का दिखता है। बात करें टॉप व्यू में कि यहाँ क्या कुछ दिया गया है, तो मीटर कंसोल आपको यहाँ पर कंपनी फुल डिजिटल ऑफर कर रही है। मल्टीपल इन्फॉर्मेशंस हैं, मोबाइल कनेक्टिविटी भी है, नेविगेशन यूज़ कर सकते हो, caller ID, SMS alert आपको मिल जाएगा। इधर speed, fuel gauge, engine temperature, gear position दिया गया है। यहाँ पर माइलेज वगैरह भी आप चेक कर सकते हो कितना आपका आ रहा है। तो यहाँ अगर आप देखो तो 24.3 का फ़िलहाल दिखा रहा है। मीटर टॉगल करने के लिए यहाँ पर स्विच दिया है, एम और एस से आप मीटर में स्विच कर सकते हो, टॉगल कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको हाई बीम, लो बीम का स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर हॉर्न आपको मिल जाएगा। हॉर्न सुनो कैसा लगा बताना। इसके बाद इधर आपको हज़ार्ड बटन मिलेगा, इधर इंटीग्रेटेड स्विच है, बाइक को स्टार्ट करना है, इंजन किल स्विच एक साथ दिया है। यहाँ आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, तो फ़ोन वगैरह आपको चार्ज करना है तो आप कर सकते हो। एक बार बाइक स्टार्ट करके साउंड भी सुनवा देता हूँ। तो आइडियल पे कुछ ऐसा साउंड आएगा। अब इसको रैव करते हैं तो साउंड कैसा लगा आप मुझे बताना। अब बात कर लेते हैं भैया इसकी कीमत की। तो ये आई है एक लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये एक्स शोरूम कीमत के साथ में। प्राइस अगर देखोगे तो आर वन फाइव से थोड़ा सा कम है और पल्सर आर एस टू के बिल्कुल पास में है। और दोनों ही बाइकों से इंजन परफॉर्मेंस ऑन पेपर अगर आप देखते हो तो ज़्यादा है। लुक्स एंड फीचर्स के मामले में भी आपको बाइक थोड़ी सी बेटर लगेगी। हाँ आर वन फाइव के कंपैरिजन में लुक्स सब्जेक्टिव मैं कहूँगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आर वन फाइव ज़्यादा पसंद आने वाली है इसके कंपैरिजन में, और एक आध फीचर भी आपको उसमें ज़्यादा मिलेगा। जैसे कि आपको आर वन फाइव में क्विक शिफ्टर का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें नहीं है, इसमें सिर्फ आपको स्लीपर एंड असिस्ट क्लच मिलेगा, क्विक शिफ्टर यहाँ पर नहीं दिया गया है। इसके अलावा रेडियल टायर्स आपको यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, नॉर्मल टायर्स आपको यहाँ पर कंपनी ऑफर कर रही है। तो क्या कुछ आपको hero karizma xmr में मिल रहा है वो मैंने आपको बताया। अब आप मुझे बताओ कि ये मोटरसाइकिल आपको कैसी लगी, क्या आप इस मोटरसाइकिल को ख़रीदना चाहोगे या नहीं, कमेंट में ज़रूर बताना।